नमस्कार भाई साहब, आपको पता है सोनू सूद के यहां इनकम टैक्स का छापा पड़ा है। सोनू सूद के यहां। अब मैं तो कहता हूं इनकम टैक्स का छापा बिल्कुल पड़ना चाहिए ऐसे लोगों के ऊपर। हाँ, एक तो नाम सोनू, ऊपर से सूद। हाँ? क्या जरूरत थी लॉकडाउन के टाइम में इधर उधर भटक भटक के दिन रात लोगों की मदद करना? लॉकडाउन के टाइम पे मदद कर रहे हैं सबकी जा जा करके, छापा नहीं पड़ेगा? जिस वक्त बड़े बड़े एमएलए, एमपी, मिनिस्टर्स अपने घरों में छिप के बैठे हुए थे, ये सोनू सूद रात रात में, दिन दिन में उछल उछल के है लोगों की मदद कर रहा था। छापा नहीं पड़ेगा? हुँ? किसी को बस में बिठा के बिहार भेज रहा है, किसी को यूपी भेज रहा है, मजदूरों को खाना खिला रहा है, गरीबों की मदद कर रहा है, है? आखिरकार इतना पैसा आया कहां से? हुँ? सरकार को हिसाब नहीं देना पड़ेगा? इनकम टैक्स का छापा बिल्कुल पड़ना चाहिए ऐसे लोगों के ऊपर, इनकम टैक्स का छापा। अरे माना तुम्हारे पास इतना पैसा था तो क्या ऐसे सड़कों पे जाकर के लुटाओगे, मदद करोगे? किसी को वहां ऑक्सीजन का सिलेंडर पहुंचा रहा है, किसी को इंजेक्शन पहुंचा रहा है, किसी को बस में बैठाल के घर पहुंच, किसी को हवाई जहाज में बैठाल के घर। इतना पैसा है तुम्हारे पास, छापा नहीं पड़ेगा? भाई पीएम केयर फंड में सोचो अरबों खरबों रुपया था, है? modi जी भी चाहते तो ऐसे पैसा लुटा देते गरीबों को, इनको किसी को बस में बैठाल के, किसी को टैक्सी में बिठाल के पलायन कर रहे थे मजदूर, बच्चों को कंधे में लाद करके, हैं, भूखी प्यासी महिलाएं, उनको घर भेज देते। भाई कुछ सोच समझ के ही वो काम करते हैं। ट्रेन बंद कर दी थी उन्होंने, हैं, बसें बंद, सारा ये बंद कर दिया, और तुम लॉकडाउन में लोगों को उठा उठा के घर भेज रहे हो, छापा नहीं पड़ेगा? बिल्कुल छापा पड़ना चाहिए ऐसे लोगों के ऊपर। भाई तुम तो लोगों की मदद कर करके, है ना, मसीहा बन गए खुद, लेकिन दूसरी तरफ तुमने नहीं सोचा कि इसी लॉकडाउन में है बड़े बड़े एमएलए, एमपी, मिनिस्टर घरों में छिप के बैठे थे, है तुम तो मसीहा बन गए और उनकी इज्जत का फालूदा करवाया तुमने कि ये लोग देखो घरों में छिप के बैठे हैं और ये जाकर के लोगों की मदद कर रहा है। भाई इनकम टैक्स वालों ने गलत छापा नहीं मारा है, कुछ सोच समझ के ही छापा मारा होगा, ऐसे वो किसी के साथ गलत नहीं करते हैं। आखिरकार अगर तुम्हारे पास इतना पैसा था भी और तुम्हें लोगों की मदद भी करनी थी, मान लो, है, तो चुपचाप अक्षय कुमार के जैसे पैसा उठा के पीएम केयर फंड में डाल देते। हुँ? खुद जाके सड़कों में उतर के लोगों की मदद करने की क्या जरूरत थी? अक्षय कुमार से बड़े हीरो हो गए हो क्या?
हद हो गई। बिल्कुल छापा पड़ना चाहिए ऐसे लोगों के ऊपर कि आखिरकार इतना पैसा आया कहां से। सोनू सूद कोई पीएम केयर फंड है क्या जो हिसाब नहीं देना पड़ेगा? हिसाब तो देना पड़ेगा, आखिरकार इतना पैसा आया कहां से, इतने लोगों की मदद की कहां से है? और वैसे भी इनकम टैक्स का छापा पड़ा है तो इसमें हो हल्ला मचाने की क्या ज़रूरत है? तमाम लोग इधर उधर चिल्ला रहे हैं कि अरे सोनू सूद के यहाँ छापा पड़ गया, सोनू सूद के यहाँ, सोनू सूद है, तुम वही बहुत बड़े तोप हो गए हो क्या, छापा पड़ गया। भाई ये इनकम टैक्स की रूटीन प्रक्रिया है, वो कभी भी डाल सकते हैं। अब इनकम टैक्स वालों ने किसी के दबाव में थोड़ी छापा डाला है, या सोनू सूद को डराने के लिए, धमकाने के लिए, या किसी और वजह से थोड़ी छापा डाला है, है? और दूसरी बात, एक बात बताओ, क्या कांग्रेस के ज़माने में लोगों के यहाँ इनकम टैक्स के छापे नहीं पड़ते थे? है? सोनू सूद के यहाँ छापा पड़ना चाहिए ऐसे लोगों के ऊपर, है? लोगों की मदद कर रहे हैं जाकर के सड़कों पे, गरीबों को घर भेज रहे हैं, ये कर रहे हैं, हवाई जहाज से भेज रहे हैं, है? मतलब मसीहा बनेंगे। जब यहां पर ऑलरेडी कुछ मसीहा हैं बड़े-बड़े, तो उनके सामने तुम खड़े होकर के अपना कद दिखाओगे। बिल्कुल सही पड़ा है छापा। हाँ, बहुत हुआ सम्मान सोनू। हाँ, अब आगे से करना मदद जरा सोच समझ के।